पहला क्वेश्चन है, एक न्यूक्लियोसोम बना होता है। चार ऑप्शन दिए गए हैं और पीजीटी 2011 में पूछा गया था कि एक न्यूक्लियोसोम बना होता है, तो इसका आंसर सही होगा D, DNA plus histone protein का बना होता है। यानी न्यूक्लियोसोम का निर्माण डीएनए के संघनन के दौरान होता है और एक न्यूक्लियोप्रोटीन में हिस्टोन प्रोटीन प्लस डीएनए का कुछ भाग होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, न्यूक्लियोसोम के कोर पार्टिकल बने होते हैं। कोर पार्टिकल किससे बने होते हैं? टीजीटी 1999 में क्वेश्चन पूछा गया था, इसका आंसर सही होगा सी, हिस्टोन प्रोटीन के टेट्रामर एवं ऑलिगोमर से। टेट्रामर एवं ऑलिगोमर से। बताते चलें कि न्यूक्लियोसोम का कोर पार्टिकल डीएनए और हिस्टोन प्रोटीन का बना होता है। अब हिस्टोन प्रोटीन से बने केंद्रकीय भाग में प्रोटीन के आठ अणु होते हैं। केंद्रकीय भाग की बात की गई है, आठ अणु होते हैं, जिसमें चार प्रकार के दो दो अणु होते हैं। ये चार प्रकार के कौन कौन से हैं? H two A, H two B, H three, H four. ये जो चार प्रकार के हैं ये दो दो अणु होते हैं और इनके चारों ओर डीएनए का एक कुंडल होता है जिसमें 200 बेस युग्म या कह लीजिए कि 200 बेस पेयर होते हैं। एक पांचवा प्रकार का हिस्टोन प्रोटीन एच वन डीएनए कुंडली को परस्पर जोड़ता है। जो पांचवा प्रकार का हिस्टोन प्रोटीन है एच वन, ये डीएनए कुंडली को परस्पर जोड़ता है, यानी आपस में जोड़ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिस्टोन अष्टक में सम्मिलित नहीं है। हिस्टोन अष्टक में कौन सा इसमें से सम्मिलित नहीं है? टीजीटी 2011 में क्वेश्चन पूछा गया था, तो इसका आंसर सही होगा पहला, एच वन सम्मिलित नहीं है। बता दें कि हिस्टोन पांच प्रकार की छोटी और धनावेशित क्षारीय प्रोटीन होती है। छोटी और धनावेशित ऊपर से क्षारीय प्रोटीन होती है और इन्हें H one, H two A, H two B, H three और एच फोर के संकेतों के नाम दिए गए हैं। इन संकेतों से व्यक्त किया जाता है। इसमें से H two A, H two B, H three और एच फोर प्रोटीन के अणुओं की बराबर बराबर होती हैं, यानी प्रोटीन के अणुओं की संख्या जो है इसमें बराबर बराबर होती है। लेकिन जो एच वन है इसमें प्रोटीन के अणुओं की संख्या आधी होती है। एच वन प्रोटीन हिस्टोन अष्टक में सम्मिलित नहीं है, जबकि अन्य चारों सम्मिलित होती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनुष्य में शरीर की लंबाई किस प्रकार का लक्षण है? मनुष्य में शरीर की जो लंबाई है ये किस प्रकार का लक्षण है? पूछा गया था ये प्रश्न पीजीटी 2011 में। मेंडेलियन लक्षण, गुणात्मक लक्षण, संख्यात्मक लक्षण, ये सभी। इसका आंसर सही होगा सी, संख्यात्मक लक्षण है। बता दें कि मनुष्य में शरीर की लंबाई, त्वचा का रंग, भार आदि संख्यात्मक लक्षण होते हैं और इसकी वंशागति मेंडल के नियम से भिन्न होती है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर लक्षण का प्रकटन या कह लीजिए कि एक्सप्रेशन प्रभावी तथा अप्रभावी एलीलों की संख्या पर निर्भर करता है, इसीलिए इसे संख्यात्मक लक्षण कहा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुछ कोशिकाओं के केंद्रक में एक गाढ़ा स्टेन पकड़ने वाला पिंड पाया जाता है जिसे बार बॉडी कहते हैं। यह बार बॉडी रूपांतरण होता है। ये क्वेश्चन टीजीटी 1999 में पूछा गया था कि कुछ कोशिकाएं हैं उनके केंद्रक में गाढ़ा स्टेन पकड़ने वाला पिंड पाया जाता है जिसे बार बॉडी कहते हैं। यह बार बॉडी रूपांतरण होता है, यानी किस चीज का रूपांतरण होता है? आंसर सही होगा इसमें पहला, एक्स गुणसूत्र का रूपांतरण होता है। आपको बता दें कि बार बॉडी का निर्माण एक्स गुणसूत्र से होता है और एक सामान्य महिला में एक बार बॉडी होती है। एक सामान्य महिला है तो उसमें एक बार बॉडी होती है और सामान्य पुरुष की बात की जाए तो सामान्य पुरुष में बार बॉडी अनुपस्थित होती है, नहीं होती है। दैहिक कोशिकाओं में उपस्थित निष्क्रिय अतिरिक्त एक्स गुणसूत्र बार बॉडी कहलाते हैं। अतिरिक्त और निष्क्रिय होते हैं ये एक्स गुणसूत्र जो होते हैं, इन्हें ही बार बॉडी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्रिस क्रॉस वंशागति एक ऐसी वंशागति का प्रकार है जिसमें चार ऑप्शन दिए गए हैं। ये भी 1999 में टीजीटी में पूछा गया था। इसका आंसर होगा डी, एक सुप्त जीन पिता से पुत्री को तथा पुत्री से पुत्र में जाता है। आपको बता दें कि क्रिस क्रॉस वंशागति या कह लीजिए क्रिस क्रॉस इनहेरिटेंस में माता पिता से गुणसूत्र विपरीत लिंग वाली संततियों में स्थानांतरित होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बहुगुणिता के प्रकार होते हैं। पीजीटी 2013 में क्वेश्चन पूछा गया था कि बहुगुणिता के प्रकार कौन है। आंसर इसमें सही होगा डी, उपर्युक्त सभी बहुगुणिता के प्रकार होते हैं। आपको बता दें कि बहुगुणिता मुख्य रूप से तीन प्रकार का होता है। पहला स्वबहुगुणितता, यहाँ पर एक ही जाति के गुणसूत्र के द्वारा गुणसूत्र की संख्या में वृद्धि होती है। जो स्वबहुगुणितता है, पहला वाला ऑप्शन है, यहाँ एक ही जाति के गुणसूत्र के द्वारा गुणसूत्र की संख्या में वृद्धि होती है। और जो बी वाला है पर बहुगुणितता, यहाँ दो विभिन्न जातियों के गुणसूत्र आपस में मिल जाते हैं और मिलकर गुणसूत्र के दो से अधिक सेट बनाते हैं, दो से अधिक। और जो तीसरा वाला है सी वाला ऑप्शन स्वपर बहुगुणितता, यहाँ पर एक जाति के गुणसूत्र द्विगुणित से अधिक होते हैं, द्विगुणित से भी अधिक हो जाते हैं और दूसरी जाति के द्विगुणित होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में कौन सा उच्च पौधों की उद्विकास के लिए सबसे अधिक महत्वपूर्ण है? इनमें से कौन सा ऐसा ऑप्शन है जो उच्च पौधों के उद्विकास के लिए सबसे अधिक महत्वपूर्ण है? सबसे अधिक की बात की गई है, अधिक की नहीं। पीजीटी 2000 में क्वेश्चन पूछा गया था, इसका आंसर होगा सी, एलोपालीप्लाइडी। एलोपालीप्लाइडी। बता दें कि एलोपालीप्लाइडी में पौधे की दो विभिन्न जातियों के बीच संकरण तथा उत्परिवर्तन के द्वारा गुणसूत्रों की संख्या में वृद्धि होती है। इसमें क्या होता है कि पौधे की दो विभिन्न जातियों के बीच में संकरण यानी क्रॉस तथा उत्परिवर्तन यानी म्यूटेशन के द्वारा गुणसूत्रों की संख्या में वृद्धि होती है। जैसे गेहूं, कॉटन, तंबाकू इत्यादि की उन्नत किस्में इसी विधि के द्वारा तैयार की जाती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा हाइड्रोजन आयन ग्राही है? हाइड्रोजन आयन ग्राही का नाम बताना है। इसका आंसर सही होगा पहला, NAD हाइड्रोजन आयन ग्राही होता है। NAD प्लस एक धनात्मक आवेश युक्त आयन है और यह सभी जीवित कोशिकाओं में पाया जाता है। यह आयन बहुत से जैव रासायनिक अभिक्रियाओं में H प्लस को ग्रहण करके या ग्रहण कर लेता है और ग्रहण करके NAD2H में परिवर्तित हो जाता है या बदल जाता है। उदाहरण के लिए अगर देखा जाए तो कोशिकीय श्वसन के विभिन्न चरणों में जैसे ग्लाइकोलिसिस, क्रेब्स चक्र, इलेक्ट्रॉन परिवहन तंत्र में यह हाइड्रोजन आयन ग्राही के रूप में कार्य करता है। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। किसी पौधे के समयुग्मजी या विषमयुग्मजी होने को सुनिश्चित करने के लिए कौन से क्रॉस का उपयोग करते हैं? कोई पौधा है वो समयुग्मजी या विषमयुग्मजी है, ये सुनिश्चित करने के लिए कौन से क्रॉस का उपयोग किया जाता है, यूज किया जाता है? आंसर सही होगा इसमें सी, विपरीत क्रॉस का उपयोग किया जाता है। आपको बता दें कि किसी भी अनिश्चित जीन रूप या जीनोटाइप वाले जीव या कह लीजिए कि पौधे के जीन का पता लगाने के लिए परीक्षण क्रॉस या टेस्ट क्रॉस का उपयोग किया जाता है। और तकनीकी रूप से परीक्षण क्रॉस एक प्रकार का विपरीत क्रॉस होता है। परीक्षण क्रॉस क्या होता है? एक प्रकार का विपरीत क्रॉस है या बैक क्रॉस कह लीजिए होता है, जिसमें आगे की किसी पीढ़ी जैसे एफ वन का क्रॉस पहले की पीढ़ी से होता है या पैतृक पीढ़ी से होता है, लेकिन परीक्षण क्रॉस में एफ वन पीढ़ी के विषम युग्मजी पौधे का क्रॉस पी पीढ़ी के समयुग्मजी अप्रभावी पौधे से कराया जाता है, जिससे उस अनिश्चित जीन रूप वाले पौधे का जीन रूप निश्चित रूप से पता लग जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पैतृक पीढ़ी के समयुग्म रूपता या विषम युग्म रूपता को सुनिश्चित करने के लिए प्रयुक्त क्रॉस है। आंसर सही होगा इसमें बी, पूर्व क्रॉस होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ट्रिटिकेल पौधा किसके बीच अंतराजातीय संकरण से उत्पन्न किया जाता है? जो ट्रिटिकेल पौधा है ये किसके बीच अंतराजातीय संकरण से उत्पन्न होता है? इसमें से आंसर सही होगा डी, गेहूं तथा राई के बीच। बता दें कि ट्रिटिकेल मनुष्य द्वारा कृत्रिम रूप से उत्पन्न किया गया प्रथम पौधा है, जो कि गेहूं तथा राई के बीच अंतराजातीय संकरण व विषम बहुगुणितता से उत्पन्न होता है। और गेहूं और राई का वानस्पतिक नाम अगर आप पूछा जाए तो बता देंगे, गेहूं का ट्रिटिकम एस्टाइवम तथा राई का सीकेल सीरियल होता है, सीकेल सीरियल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यद्यपि आनुवंशिकता आधारित आविष्कृत सस्य पादप जिनमें रोग, शाकनाशी, पीड़क के प्रति प्रतिरोधकता जैसे संलक्षण हो, बहुत ही लाभकारी होते हैं, फिर भी पर्यावरण के लिए वे एक गंभीर संकट खड़ा कर सकते हैं, क्योंकि टीजीटी 2003 में क्वेश्चन पूछा गया था, इसका आंसर सही होगा डी, नए पोषक में जीन समाविष्ट करने के परिणामों के बारे में पूर्वानुमान नहीं किया जा सकता है। यानी जीन इंजीनियरिंग द्वारा सस्य पादपों की प्रतिरोधक किस्में तैयार की जाती हैं, लेकिन खेत में उगाए जाने पर यही प्रतिरोधकताकारी जीन्स दूसरे पीड़क या पेस्ट तथा शाकों या हर्ब्स में प्रवेश कर जाते हैं, जो पर्यावरण के लिए गंभीर खतरा पैदा कर सकते हैं या पैदा करते हैं। तो आशा है आप सभी लोगों को सभी क्वेश्चन ठीक से समझ में आ गए होंगे। अगर क्वेश्चन समझ में आ गए हों तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।